मुंबई में आतंकी yakub memon के मारे जाने के बाद उसकी कब्र सजाने का विवाद गहराता जा रहा है। अब विपक्षी दल शिवसेना और कांग्रेस ने बीजेपी पर पलटवार किया है। विपक्ष ने बीजेपी और yakub memon के परिवार के बीच संबंध होने के दावे किए और तस्वीर ट्वीट की। इसके साथ ही प्रियंका ने तत्कालीन सीएम देवेंद्र फडणवीस को कब्र के लिए अनुमति देने के लिए जिम्मेदार ठहराया और भाजपा को बेनकाब करने का दावा किया है। उन्होंने बीजेपी नेताओं से सवाल पूछे हैं। शिवसेना सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने तत्कालीन मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस पर हमला बोला। उन्होंने 2015 में फांसी दिए जाने के बाद yakub memon को दफनाने के संबंध में अनुमति देने से संबंधित कुछ सवाल किए हैं। प्रियंका ने ट्वीट किया कि कैसे याकूब के शव को उसके परिवार को सौंपा गया और नागपुर से मुंबई ले जाया गया। साथ ही किसी भी आतंकवादी के लिए कानून में कोई प्रावधान नहीं होने के बावजूद भारी भीड़ के साथ जुलूस की अनुमति दी गई। प्रियंका ने कहा, राज्य के तत्कालीन मुख्यमंत्री फडणवीस ने याकूब के अंतिम संस्कार के लिए भारी भीड़ को इकट्ठा होने की अनुमति क्यों दी, जिसके दबाव में केंद्र ने आंखें क्यों मूंद ली। तत्कालीन सीएम देवेंद्र फडणवीस की निगरानी में मुंबई के खिलाफ हमलों के लिए जिम्मेदार एक आतंकवादी के लिए विशाल जनाजा निकाला गया। अगर इसमें उनकी सहमति नहीं थी तो जांच का आदेश क्यों नहीं दिया गया और इसके लिए कार्रवाई क्यों नहीं की गई। प्रियंका का कहना था कि कब्रिस्तान को परिवार द्वारा चुना गया था और तत्कालीन मुख्यमंत्री की इच्छा के अनुसार इसकी व्यवस्था की गई थी। आतंकवादी और उनके परिवारों को कब से विकल्प दिया गया है, सिर्फ भाजपा ने संभव बनाया। अगर किसी को मुंबई शहर और राज्य से माफी मांगनी चाहिए तो वह सिर्फ भाजपा है। एक आतंकवादी के परिवार की इच्छा को पूरा करने के लिए काम किया गया, जबकि अजमल कसाब या किसी अन्य देश के मामले में भी ऐसी कोई रियायत नहीं दी जाती है। हमेशा की तरह बीजेपी अपने ही बनाए हुए झमेले में बेनकाब हो गई है। प्रियंका चतुर्वेदी ने एक अन्य ट्वीट में देवेंद्र फडणवीस और भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल के साथ याकूब के परिवार के सदस्य रऊफ मेमन की तस्वीर शेयर की है। उन्होंने पूछा, डिप्टी सीएम और माननीय मंत्री जी इस अभिनंदन समारोह का कारण बताएं। जवाब मेरे दोस्त हवा में उड़ रहा है। बता दें कि रऊफ मेमन को yakub memon का चचेरा भाई बताया जा रहा है। इस बीच कांग्रेस प्रवक्ता सचिन सावंत ने भी महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी द्वारा रऊफ मेमन को सम्मानित किए जाने की एक तस्वीर ट्वीट की है और तंज कसा है। उन्होंने पूछा, क्या ये वही रऊफ मेमन है? साथ ही उन्होंने एक दस्तावेज शेयर करते हुए दावा किया है कि बड़ा कब्रिस्तान की जमीन निजी है और राज्य सरकार या नगर निगम से संबंधित नहीं है। सावंत ने सवाल किया, जमीन ट्रस्ट के अंतर्गत आती है, ट्रस्ट के मुताबिक विवादित स्थल पर सत्रह कब्रें हैं, तो क्या वहां सत्रह कब्रों की मजार थी? कई जगहों पर मार्बल लगाया गया है, मुझे बताओ मार्बल वाले इलाके को लेकर बीजेपी सरकार क्या और कैसे करेगी?
हालांकि एनसीपी ने इस मसले पर दूरी बना ली है। विपक्षी नेता अजीत पवार ने कहा कि महंगाई और बेरोजगारी जैसी वास्तविक समस्याओं से ध्यान हटाने के लिए सांप्रदायिक मुद्दे उठाए जा रहे हैं। उन्होंने भाजपा की निंदा की। वहीं एनसीपी के सहयोगी रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष सचिन खरात ने yakub memon के परिवार के सदस्यों के साथ तस्वीरें वायरल होने पर हमला और डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस के इस्तीफे की मांग की है। बता दें कि उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई में सीरियल धमाके हुए थे। इन धमाकों में दो सौ सत्तावन लोगों की मौत हुई थी। इस मामले में yakub memon को दोषी ठहराते हुए दो हज़ार पंद्रह में फांसी दी गई थी। अब याकूब की कब्र को लेकर विवाद गहरा गया है। बीजेपी ने पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे पर सीएम रहते yakub memon की कब्र मजार में तब्दील करने का आरोप लगाया है, जबकि शिवसेना का कहना है कि महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस की सरकार ने याकूब के शव को उनके परिवार को सौंपा था। फांसी के बाद याकूब को मरीन लाइंस रेलवे स्टेशन के सामने करीब सात एकड़ में बने बड़ा कब्रिस्तान में दफनाया गया था। अब yakub memon के कब्र की एक तस्वीर वायरल हो रही है। इसमें दावा किया जा रहा है कि yakub memon की कब्र को मार्बल और लाइट से सजाया गया है। फोटो सामने आने के बाद महाराष्ट्र में आरोप प्रत्यारोप की राजनीति शुरू हो गई है। वहीं इस मामले में अब मुंबई पुलिस ने जांच भी शुरू कर दी है।